नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेगी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे 10 जनवरी 2020 को लगने वाले चंद्र ग्रहण के बारे में कि चंद्र ग्रहण का समय और किन-किन देशों में यह चंद्र ग्रहण दिखाई देगा। इस चंद्र ग्रहण की पूरी जानकारी के लिए अंत तक इस वीडियो के साथ बने रहें। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, साल 2020 में कुल छः ग्रहण लगने वाले हैं, जिसमें से दो सूर्य ग्रहण और चार चंद्र ग्रहण होंगे। साल के पहले महीने में एक चंद्र ग्रहण लगेगा जो 10 जनवरी 2020 को लगने वाला है। दोस्तों, चंद्र ग्रहण एक अद्भुत आकाशीय घटना है। जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के मध्य आ जाती है तब चंद्र ग्रहण होता है। 10 जनवरी 2020 को साल का पहला चंद्र ग्रहण लगने वाला है, जो कि उपछाया चंद्र ग्रहण के रूप में दिखाई देगा। उपछाया चंद्र ग्रहण में चंद्रमा पृथ्वी की पेनुब्रा से होकर गुजरता है। इस समय चंद्रमा पर पड़ने वाली सूर्य की रोशनी कटी या धुंधली सी दिखाई देती है। दोस्तों, साल का पहला चंद्र ग्रहण 10 जनवरी 2020 को लगने वाला है। यह पौष माह की पूर्णिमा को दिन शुक्रवार को लगने वाला है। यह चंद्र ग्रहण 10-11 जनवरी 2020 को रात दस बजकर सैंतीस मिनट से लेकर मध्यरात्रि उपरांत रात दो बजकर चालीस मिनट तक चलेगा। यह चंद्र ग्रहण Canada, United State, Brazil, Argentina, Antarctica आदि को छोड़कर भारत सहित संपूर्ण विश्व में दिखाई देगा। यह चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा, इसलिए ग्रहण काल के सारे नियम मान्य होंगे। वैसे तो ग्रहण का असर हर राशि पर पड़ता है, लेकिन गर्भवती स्त्री और उनके होने वाले शिशु के लिए यह शुभ नहीं माना जाता है। इसलिए गर्भवती महिलाओं को चंद्र ग्रहण के दौरान ज़्यादा सावधानी बरतने की ज़रूरत होगी। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं। अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। हमारे YouTube channel world best magic से जुड़ने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को अवश्य क्लिक करें और साथ ही साथ घंटी का बटन दबा दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मुलाकात होगी किसी नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।